हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल FANTASY DOORDARSHAN ऑफिशियल में। आज के इस वीडियो में dream11 इस मैच टी ट्वेंटी का जो मैच है भाई, एनबी वर्सेस सीएस का ये मैच है, इसके बारे में आपको ए टू जेड डिटेल्स पता चलेगी। वीडियो में लगातार बने रहेगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा वरना आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आज के इस वीडियो में धमाकेदार दो ऑफर है, एक तो पेटीएम कैश का ऑफर रहता ही है जो हमने गिव रखा है, दूसरा ऑफर रखा है हमने जो आज हमारे Real11 के लिंक से क्लिक करके ज्वाइन करेगा उसको बहुत सारे डिस्काउंट्स और डील्स मिलेंगे। एक बार जाकर साइन अप करके देखेगा, जैसा जैसा इंटरफेस आएगा आप हमें कमेंट करके बताएगा भाई बहुत फ़ायदा हुआ बोलकर एक बार कमेंट कर दीजिएगा, जिससे हमारे और मेंबर्स का भी बिलीव बन जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और हमारे चैनल का एक हिस्सा बन जाएंगे, जिससे आपको कोई भी हमारी न्यू वीडियो आएगी सबसे पहले अपडेट आपको मिल जाएगा। तो ये तो बात हुई भाई हमारे चैनल का हिस्सा कैसे बनेगी। अब बात करते हैं इस मैच के बारे में, इस मैच में आपको विनर हम कैसे बनाएंगे। अब बात कर लेते हैं लास्ट फाइव मैच के हिसाब से। तो पहले एनबी के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, जिनका नाम है नॉर्थन ब्रेव्स। इनके बारे में आपको जानकर थोड़ी सी हैरानी होगी। लास्ट फाइव मैच का इनका रिकॉर्ड है तीन मैच जीत कर आ रहे हैं, और वहीं अगर रिकॉर्ड की बात करूँ तो दो मैच यहाँ पर हारते हुए नजर आ रही है। वो कौन कौन से मैच हैं, किन के साथ हुए, कितने तारीख को हुए, ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो पहले एनबी का मैच हुआ, फर्स्ट जो मैच हुआ था भाई तेईस दिसंबर को हुआ था। ये मैच किसके साथ हुआ था? नॉर्थन ब्रेव्स वर्सेस सेंटबरी के साथ हुआ था। सेंटबरी के साथ ये मैच हुआ था, तेईस दिसंबर को खेला गया था। यहाँ पर नॉर्थन ब्रेव्स ने हरा दिया था सेंटबरी को। बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस यहाँ पर नॉर्थन ब्रेव्स के साइड से देखने को मिला था टी ट्वेंटी के मैच में। ये तो फर्स्ट मैच की रिकॉर्ड की बात हो गई। अब मैं आपको सेकंड मैच के बारे में बता देता हूँ। सेकंड जो मैच हुआ भाई, फर्स्ट मैच किसके साथ हुआ? सेंटबरी के साथ हुआ। सेंटबरी के साथ हुआ फर्स्ट मैच। सेकंड मैच किसके साथ हुआ? सेकंड मैच सेंट्रल स्टैग्स के साथ हुआ था। सेंट्रल स्टैग्स के साथ सेकंड मैच हुआ था। कितने तारीख को हुआ था भाई? तीस दिसंबर को हुआ था ये मैच। ये मैच कैसा खेला गया था भाई? एनबी के तरफ से जो परफॉर्मेंस थे मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन और जो डेथ में बॉलिंग करने आते हैं बॉलर्स, उनके जो उनका जो कॉम्बिनेशन है, तालमेल बोलते हैं जिसको, यार बहुत ही बेहतरीन बैठा था, जिसके कारण यहाँ पर एनबी की टीम वापस जीते हुए नजर आई थी। लास्ट थर्ड जो मैच हुआ था वही वो किसके साथ हुआ? सेंट्रल स्टेज के साथ वापस ये मैच हुआ। कितने तारीख को हुआ? पाँच जनवरी को ये मैच देखा गया था खेलते हुए, और इसमें जो है नॉर्थन ब्रेव्स यहाँ पर हारती हुई नजर आई थी सेंट्रल स्टेज के साथ। क्यों नजर आई थी भाई? क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी इनकी जो लाइनअप में चेंजेस हो गई थी और जो आ, मतलब जो चेंजेस है यार वो कैप्टन की वजह से हुई, और जो हार है वो भी कैप्टन की वजह से हुई। क्योंकि थोड़ा आप जब मैच देखोगे ना आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो मैच हुआ, फोर्थ जो मैच हुआ, ये किसकी वजह से हुआ भाई? ऑकलैंड एसेस के साथ ये मैच हुआ था नॉर्थन ब्रेव्स का। यहाँ पर नॉर्थन ब्रेव्स ने ऑकलैंड एसेस को यहाँ पर ईजिली बीट कर दिया। तो यहाँ पर जीतते हुए नजर आई भाई नॉर्थन ब्रेव्स की टीम यहाँ पर ऑकलैंड एसेस से।
लास्ट जो मैच हुआ वो किसके साथ हुआ भाई? लास्ट जो मैच हुआ भाई ऑकलैंड एसेस के साथ वापस हुआ नॉर्थन ब्रेव्स का। 11 जनवरी को ये मैच हुआ था। यहाँ पर नॉर्थन ब्रेव्स हारते हुए नजर आई ऑकलैंड एसेस के सामने। तो ये तो बात हुई भाई नॉर्थन ब्रेव्स के बारे में। अब सेंट्रल स्टेजेस के बारे में बता दीजिए कौन कौन सा मैच हुआ था, कितने मैचेस हुए थे टोटल, कितना परफॉर्मेंस बना था इनका। फर्स्ट जो मैच हुआ सेंट्रल स्टेजेस का किसके साथ हुआ? वेलिंगटन के साथ ये मैच हुआ। 8 जनवरी को ये मैच हुआ था। यहाँ पर सेंट्रल स्टेज ने हरा दिया था वेलिंगटन को बहुत ही ईजिली तरीके से। सेकंड जो मैच हुआ भाई यहाँ पर सेंट्रल स्टेज और वेलिंगटन का जब मैच हुआ था तो यहाँ पर जो वेलिंगटन की टीम थी वो तगड़ी थी, सेंट्रल स्टेज को हराते हुए नजर आई। सेकंड जो मैच हुआ यहाँ पर भाई किसका हुआ? Central Stags versus Northern Braves का हुआ। सेंट्रल स्टेज ने यहाँ पर नॉर्थन ब्रेव्स को हरा दिया क्योंकि इनके पास एक स्ट्रगल करने का पावर था और थोड़ा सा यहाँ पर यार कॉम्बिनेशन तालमेल होता है वो बैठ गया, जिसके कारण यहाँ पर नॉर्थन ब्रेव्स की टीम सामने कमजोर नजर आई। थर्ड जो मैच हुआ वो किसके साथ हुआ? C S versus C S versus Canterbury का साथ मैच हुआ था। यहाँ पर दोनों ये हार ये मैच हारे हैं, एनबी भी हारा था, सीएस भी हारी है। फोर्थ जो मैच हुआ ये किसके साथ हुआ? Central Stags versus Northern Braves के साथ वापस हुआ। तो यहाँ पर सीएस हारते हुए नजर आए नॉर्थन ब्रेव्स के सामने। फोर्थ जो मैच हुआ वो किसके साथ हुआ? तो CS Stags versus Auckland Aces के साथ ये मैच हुआ था। तो यहाँ पर हारते हुए नजर आई सीएस स्टेज की टीम। एक बार ध्यान रखिएगा, एनबी की टीम हारते हुए नजर आई थी ऑकलैंड एसेस के खिलाफ एक ही बार सिर्फ, और एक बार जीते हुए नजर आई है। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा आप आगे बढ़िएगा वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये तो बात हुई भाई इनके लास्ट फाइव मैच के स्टैट्स के बारे में, इनका क्या परफॉर्मेंस है ये मैंने आपको बता दिया। नॉर्थन ब्रेव्स अभी टोटल तीन मैचेस जीत कर आ रहा है, दो मैच हार कर आ रहा है। वहीं अगर सीएस की बात करूँ मैं तो टोटल अभी ये एक ही मैच जीत कर आ रहा है और चार मैच, तीन मैच माफ़ करेगा ये हार कर आ रहा है टोटल। तो ये मैंने आपको क्लियर कर दिया और किस कब कब कितने तारीख को ये मैच हुआ था ये भी मैंने आपको बता दिया। ये डीप नॉलेज बोलते हैं इसको। अब चलिए देखते हैं अंदर क्या परफॉर्मेंस है किस प्लेयर का, कैसा आपको ट्राई करना है कैसा नहीं करना है। तो इस सीरीज़ में सबसे टॉप पे पॉइंट टेबल पे अभी चल रही है जो सेंटरबरी किंग्स की टीम चल रही है, इनके बीच आपको टक्कर देखने को मिलेगा। सेकंड नंबर पे चल रही है नॉर्थन ब्रेव्स यहाँ पर, और थर्ड नंबर पे चल रही है वेलिंगटन, और फोर्थ नंबर पे आपको दिख रही है सेंट्रल स्टेजेस। तो भाई ये चारों के बीच आपको तगड़ा परफॉर्मेंस और टक्कर देखने को मिलेगा। चारों अलग अलग स्ट्रेटेजी के साथ मैदान में हर बार नए जोश के साथ उतरती है और हर बार हर टीम अलग अलग अपना जीत तय करती है। तो ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए भाई आपको टीम लगाना है, ये नहीं कि लास्ट फाइव मैच जीता है तो ये मैच भी जीत जाएगा। स्ट्रेटेजीज रहती है यार, कभी अच्छी बनती है कभी नहीं बनती है। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा आपको बनाना है। वेन्यू जो रहने वाला है ये माउंट मगहू का रहने वाला है, वहीं जहां लास्ट मैच खेला गया था। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए टीम बनाइएगा।
मैंने इन सभी के बारे में आपको बता दिया। अब मैं टीम कॉम्बिनेशन आपको बता देता हूँ, आपको किसको ट्राई करना है किसको नहीं करना है। तो फर्स्ट नंबर पे आपको एनबी की तरफ से टीम सेफर्ट दिख जाएंगे। टीम सेफर्ट को ट्राई करना है, विकेट कीपिंग सेक्शन से आते हैं, टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं। अगर इनके रिकॉर्ड की बात करूँ तो चौंतीस का एवरेज पर मैच आपको देते हुए नजर आएंगे। तो आपके लिए ट्राइबल जरूर से रहेंगे टीम सेफर्ट। मैं भी इनको बिल्कुल यकीनन ट्राई करूँगा, टीम सेफर्ट मेरे लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट प्लेयर हमारे तरफ से आ जाते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से, बी विगिन्स आ जाते हैं। बी विगिन्स को ट्राई करना है, इकतीस का एवरेज है इनका। आपके लिए ट्राइबल रहेंगे, मेरे लिए भी ट्राइबल रहेंगे क्योंकि तीसरे नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, तो मैं तो इनको जरूर पिक करूंगा अपने टीम में। डी क्लेबर को आप ट्राई कर सकते हो, मैं भी इनको ड्रॉप कर रहा हूं क्योंकि इनका प्लेइंग इलेवन कोई फिक्स नहीं है, मे बी शायद ही खेलते हुए आपको नजर आएंगे। तो आप चाहे तो ट्राई करना चाहो तो बिल्कुल कर सकते हो बेफिक्र होके। मैं अभी इनको ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि मेरे ख्याल से ये खेलते हुए नहीं नजर आएंगे। फिर उसके बाद बैटिंग सेक्शन से आ जाते हैं, यहाँ पर आपको दिख जाएंगे भाई टॉम ब्रूस। टॉम ब्रूस को आपको ट्राई करना ही करना है क्योंकि ये सीएस के सबसे टॉप प्लेयर हैं, एज अ कप्तान है टीम के, पैंसठ का एवरेज देते हैं, तो मैं तो इनको ज़रूर पिक करूंगा, आप भी ज़रूर पिक कीजिएगा। और ये टॉप ऑर्डर के बैट्समैन नहीं है टॉम ब्रूस, आपको बताना चाहूँगा मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन है, करीब चौथे नंबर पर बैटिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए पिक कीजिएगा। अगर आपको लगता है टॉप ऑर्डर फेल होगा तो ही आप ट्राई कीजिएगा, क्योंकि देखो सामने वाले जो बॉलर्स हैं उनके जो ओपनर बैट्स ओपनर बॉलर्स हैं वो बहुत ही तगड़े हैं। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए मैं मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन को सीएस के तरफ से ट्राई कर रहा हूँ। एनबी के तरफ से जो कार्टर आपको दिख जाएंगे, जो कार्टर को ट्राई करना है क्योंकि इनके बारे में मैं बहुत सुना हूँ यार, ये जो प्लेयर है यार एक तरफा आपके लिए मैच कर सकता है। जॉ कार्टर एक ऐसा प्लेयर है जो गेम चेंजर का काम कर सकता है आपके लिए। जॉ कार्टर को इसलिए मैं ट्राई कर रहा हूँ, मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन भी हैं। और इनके अगर रिकॉर्ड की बात करूँ, मैं जॉ कार्टर के रिकॉर्ड की बात कर दूँ तो बावन का एवरेज पर मैच आपको दिख जाएगा। तो मैं इनको अभी ड्रॉप बिल्कुल नहीं करने वाला है। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो प्लेयर दिख जाएंगे आपको जे रावल दिख जाएंगे, एज अ कप्तान है टीम के, तो एवरेज तीस का ही देते हैं, कोई खास नहीं है। आप चाहे तो ट्राई कर सकते हो, मैं इनको ड्रॉप करूँगा ना, और कोई बेस्ट ऑप्शन है भी नहीं यार। जे रावल को ट्राई करना ही पड़ेगा, एज अ टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं तो एनबी की तरफ से तो ट्राई करना ही पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट प्लेयर डी ब्रेसवेल आपको दिख जाएंगे। डी ब्रेसवेल के बारे में आपको बताना चाहूँगा, डी ब्रेसवेल आपके लिए टॉप पिक बन सकते हैं। अगर आप इनको as a grand league pick बनाना चाहें तो बिल्कुल बना सकते हैं। उनसठ का एवरेज देते हैं पर मैच। और अगर इनके रिकॉर्ड की बात करो कितने नंबर पर बैटिंग करने आते हैं तो मिडिल ऑर्डर की तरफ से करीब पाँचवें छठवें नंबर पर बैटिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। कॉलिन डी ग्रैंडहोम को आप ट्राई कर सकते हो, मैं अभी रिकमेंड नहीं कर रहा हूं क्योंकि कुछ दिनों से इनका रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा खराब चल रहा है, बट जिस दिन चल गए उस दिन आपको वन साइडेड विन करा सकते हैं। तो ये बात को ध्यान में रखिएगा, एक आध टीम में जरूर ही ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल ड्रॉप मत कर लीजिएगा। एस कुगलीजन को तो बिल्कुल मैं ड्रॉप कर ही नहीं सकता हूं, ये मेरे लिए सबसे टॉप पिक है। और क्लर्कसन को बिल्कुल मैं भूल ही नहीं सकता यार, क्योंकि ऐसे प्लेयर को अगर आप ड्रॉप कर देते हो तो आपको मैच के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है, क्योंकि जो क्लर्कसन अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, छियालीस का एवरेज पर मैच देते हैं। अगर बैटिंग की बात करो तो बैटिंग तो आपको कराते हुए बहुत ही मिडिल ऑर्डर में दिखेंगे, करीब चौथे पाँचवें नंबर पे आपको दिख जाएंगे।
बैटिंग सेक्शन से। वहीं अगर बात करूँ बॉलिंग वगैरह भी आपको कराते हुए नज़र आ जाएंगे, तो एज अ ट्राई ज़रूर करना है इनको, आपको ड्रॉप बिल्कुल नहीं करना है। ये आपके लिए टॉप पिक का काम कर सकते हैं, गेम चेंजर का काम कर सकते हैं। स्कॉट कुगलेजिन की बात करूँ तो चौंसठ का एवरेज आपको देते हुए नजर आएंगे, तो इनको तो बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है आपको, वरना आप लॉस में चले जाएंगे। बॉलिंग सेक्शन से आपको ट्राई किसको करना है, देखो यहाँ पर ऑप्शन बहुत है बट प्लेइंग इलेवन इनका कोई फिक्स नहीं है, इसलिए मैं अभी ज़्यादा लोगों को पिक नहीं कर रहा हूँ। जो फाइनल टीम होगा आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा, टेलीग्राम पर जुड़ना मत भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, या फिर आप टेलीग्राम में मैनुअली जाकर सर्च कर सकते हो at the rate fantasydoordarshanofficial, आपको सर्च करना है, हमारा चैनल मिल जाएगा, तुरंत आकर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब बात करूं मैं यहाँ पर एस रेंज की, सी एस के तरफ से खेलते हुए दिख जाएंगे आपको, इनको जरूर पिक करना है सी एस के तरफ से एस रेंज, क्योंकि सेंट रेस इनका नाम है, 58 का एवरेज पॉइंट है इनका। बॉलिंग सेक्शन से आपको दूसरे नंबर पे बॉलिंग कराते हुए दिख जाएंगे, इनको मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना चाहता हूं। उसके बाद ए वर्मा आपको दिख जाएंगे, ए वर्मा को आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, एनबी के तरफ से आपको खेलते हुए नजर आएंगे। ए वर्मा का भी रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, अनुराग वर्मा इनका नाम है, और वहीं अगर रिकॉर्ड की बात करूँ तो चौंसठ का एवरेज इनको पर मैच मिल जाता है, तो ज़रूर ट्रायबल रहेंगे आपके लिए, इनको ड्रॉप करना बिल्कुल रिस्क वर्जन हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे प्लेयर हैं उनका नाम है जे वॉकर। जो वॉकर को ट्राई कर सकते हो, जे वॉकर भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं, क्योंकि देखो एज आ आपके लिए मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन भी बन जाते हैं कभी कभार, और साठ का एवरेज आपको दे जाते हैं पर मैच। तो फिलहाल तो फाइनल टीम मेरा कुछ इसी प्रकार का रहेगा टेस्ट मैच के लिए, और माफ़ करिएगा टी ट्वेंटी मैचेस के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन टॉम ब्रूस, और वाइस कैप्टन आपको सेफ ब्रेसवेल जाना है तो ब्रेसवेल जा सकते हो, ब्रूस को वाइस कैप्टन कर सकते हो। आपके लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं, मैं आपको यहाँ पर मार्क कर दे रहा हूँ, माफ़ करिएगा टीम सेफर्ट को आप बिल्कुल आ, उतना मत लीजिएगा कैप्टन के लिए। जो वॉकर को जा, जा सकते हो, रेंज के साथ जा सकते हो, क्लर्कसन के साथ जा सकते हो, कार्टर के साथ जा सकते हो, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने मार्क कर दिया है, आप चाहो तो रिवर्स भी कर सकते हो। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। और इस इस वीडियो में एक और आपको की प्लेयर मैं आपको बता देता हूं की प्लेयर कौन-कौन से रहेंगे। तो जो कार्टर आपको दिखेंगे फर्स्ट नंबर पे की प्लेयर रहेंगे, 52 का एवरेज है। जो वॉकर आपको दिख जाएंगे 60 का एवरेज है। स्कॉट कुगलेजिन आपको दिख जाएंगे 64 का एवरेज है। अनुराग वर्मा आपको दिख जाएंगे 64 का एवरेज है। फेडरिक वॉकर दिख जाएंगे 54 का एवरेज है। मैथ्यू फिशर दिख जाएंगे आपको सत्तावन का एवरेज है। तो ये थी की प्लेयर्स के बारे में, तो की प्लेयर्स के बारे में आपको बता दिया मैं। और अब सीएस और एनबी की तरफ से सबसे टॉप की प्लेयर्स के बारे में बता देता हूँ आपको। टॉम ब्रूस रहने वाले हैं, डी ब्रेसवेल रहने वाले हैं, जे क्लर्कसन रहने वाले हैं और सेथ रेंस रहने वाले हैं। ये चार प्लेयर ही हैं, टॉप की प्लेयर हैं, इनको बिल्कुल आपको पिक करना ही करना है, इनको ड्रॉप बिल्कुल नहीं करना है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ।